हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के मॉड्यूल में देखेंगे कि आप हेडर footer का डिजाइन अपने अकॉर्डिंग कैसे बिल्ड करते हैं। जो default header footer theme provide करता है उस हेडर footer के डिजाइन को हमें हटाना है, हमें अपने अकॉर्डिंग हेडर footer का डिजाइन क्या करना है, बिल्ड करना है। इसके लिए आपकी वेबसाइट के अंदर Elementor इंस्टॉल्ड होना चाहिए पहले से। Elementor एक पेज बिल्डर प्लगइन है और Elementor का ही एक एड ऑन प्लगइन आपको मिलेगा Elementor header footer builder. Elementor header footer builder की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, हेडर footer को अपने अकॉर्डिंग डिजाइन कर सकते हैं। जैसा भी डिजाइन बनाना है वैसा डिजाइन आप यहाँ पे क्या कर पाएंगे, डेवलप कर पाएंगे। तो अभी क्लियर ये पता चल गया कि हमें हेडर footer को अपने अकॉर्डिंग डिजाइन बनाना है, जो थीम देता है उसको हटाना है, हमें अपने अकॉर्डिंग क्या करना है, हेडर footer को बिल्ड करना है। तो चलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे। मैंने Elementor ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। मैं Elementor header footer builder plugin आपको पहले दिखाता हूं, फिर मैं उसको इंस्टॉल करता हूं, देन मैं आपके सामने क्या करूंगा, इसको एक्टिवेट करके फिर मैं बनाना स्टार्ट कर दूंगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे ओपन करके रख रखा है, मैं अब ब्राउजर पे जा रहा हूं। देखिए यही प्लगइन है Elementor header footer बिल्डर। ये जो प्लगइन है ये आपको हेडर और footer बिल्ड करने का ऑप्शन दे देगा। आप जो हेडर footer बनाएंगे वो आप एंटायर वेबसाइट पे अप्लाई कर सकते हैं या पर्टिकुलर किसी पेज पे अप्लाई करना है तो भी आप इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ये प्लगइन का नाम है Elementor header footer बिल्डर। उसके बाद देखिए आप अपनी वेबसाइट के प्लगइन सेक्शन में जाइएगा और यहाँ पे मैंने प्लगइन को क्या कर रखा है, इंस्टॉल तो कर रखा है, बस मैं इसको यहाँ से क्या कर देता हूँ, एक्टिव कर देता हूँ। एक्टिव करने के बाद अभी कुछ भी ये नहीं करेगा। अगर आप जाके देखेंगे तो अभी आपकी वेबसाइट पे डिफॉल्ट जो थीम का हेडर आता है वही दिख रहा है और थीम का जो footer आता है वही दिख रहा है। हमें हेडर footer क्या करना है, बिल्ड करना है। तो चलिए हम क्या करते हैं, अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हेडर को बनाएंगे। हेडर को बनाने के लिए क्या करना है, जो डिजाइन बनाना है वो क्या बनाना है, देखिए मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, फिर डिजाइन को बनाना क्या करता हूँ, स्टार्ट करता हूँ। हमें जो हेडर बनाना है वो कुछ इस टाइप से बनाना है। सबसे ऊपर एक टॉप बार लेना है हेडर के, जहां पे अपने को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे फोन नंबर लेना है और यहाँ पे लेना है अपने को ईमेल का ऑप्शन, यहाँ पे ईमेल होगा और यहाँ पे अपने को लगाने हैं सोशल लिंक्स के ऑप्शन, मतलब जैसे अपना लिंक्डइन हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, ऐसे सारे लिंक्स इधर की साइड क्या हो जाएंगे, आ जाएंगे, मतलब आइकन लगाना है। तो हेडर के टॉप बार में अपने को ये डिजाइन बनाना है। फिर उसका जो सेकंड पार्ट होगा, जो हेडर का सेकंड रो वाला पार्ट होगा, अपने को ऐसा डिजाइन बनाना है कि यहां पे अपने को लगाना है लोगो, यहां पे लगाना है अपने को मेन्यू। मैं पहले डिजाइन ऐसा लिख रहा हूं, फिर मैं इसको बना के दिखाऊंगा। और यहां पे एक बटन लगाना है, बटन में इंक्वायर नाउ या जो भी अपने को लिखना है वो लिख देंगे। कुछ इस टाइप से डिजाइन अपने को क्या करना है, डेवलप करना है, वो भी हेडर footer बिल्डर की हेल्प से। तो चलिए हम इसको क्या करते हैं, डैशबोर्ड में बनाना स्टार्ट करेंगे। ये प्लगइन एक्टिवेट होना चाहिए, इस प्लगइन के पहले Elementor भी एक्टिवेट होना चाहिए। Elementor होगा तभी आप Elementor का हेडर footer बिल्डर यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि काम करेगा ही नहीं। ये Elementor के साथ में ही चलने वाला है। जब Elementor होगा तभी आप इसको क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे।
तो देखिए इसका ऑप्शन कहां पे आता है, इसका ऑप्शन आता है अपीयरेंस के अंदर। देखिए Elementor header footer बिल्डर लिखा हुआ है, यहां पे जाके आप क्लिक करेंगे तो ये आपको ऑप्शन दे देता है। यहां पे आप क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं कितने भी हेडर और कितने भी फुटर बना सकते हैं। मतलब आप हर पेज के लिए अलग अलग भी हेडर बना सकते हैं। मगर हम तो क्या करेंगे, एक हेडर बनाएंगे जो एंटायर वेबसाइट पे क्या करेगा, काम करेगा। तो यहां से जाके आपको क्या करना है, ऐड न्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक इंटरफेस खुलेगा। हम यहाँ पे पहले नाम दे देते हैं, नाम में हमने यहाँ पे दे दिया हेडर। देखिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक नाम दे देता हूँ हेडर, और हेडर के नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है टाइप ऑफ टेम्पलेट्स। यहाँ पे आप हेडर सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि जो हम टेम्पलेट्स बना रहे हैं, जो हम Elementor का यूज करके डिजाइन बना रहे हैं, वो भी हेडर के लिए बना रहे हैं। और देखिए यहाँ पे रूल्स है, डिस्प्ले ऑन, डिस्प्ले ऑन में आपको यहाँ पे करना है एंटायर वेबसाइट। तो क्लियर है, यहाँ पे एक नाम देना, नाम कुछ भी दे सकते हैं, चलेगा। टॉप बार आप हेडर दे दीजिए क्योंकि हेडर ही बना रहे हैं। और यहाँ पे टाइप ऑफ टेम्पलेट्स में हेडर सेलेक्ट करना है और डिस्प्ले ऑन में एंटायर वेबसाइट करना है और यहाँ से पब्लिश कर देना है। जैसे ही आप पब्लिश करेंगे, पब्लिश करते ही आप वेबसाइट पे जाकर रिफ्रेश करिए, डिफॉल्ट हेडर हट जाएगा। जो अपने को WordPress प्रोवाइड करा रहा था वो हेडर हट चुका है, क्योंकि हमने क्या किया, एक Elementor का हेडर बनाया। अभी डिजाइन तो कुछ नहीं बनाया है, मैंने Elementor के हेडर का एक टेम्पलेट बनाया, उसको मैंने एंटायर वेबसाइट पे अप्लाई करवा दिया। एंटायर वेबसाइट पे अप्लाई कराते ही वो क्या हो गया, आपके हर पेज से जो डिफॉल्ट थीम का हेडर फुटर था उसको हटा दिया उसने। अब जैसे जैसे हम डिजाइन को बनाएंगे वैसे वैसे ये आपके सामने क्या होगा, दिखता चला जाएगा। तो चलिए हम क्या करते हैं, डिजाइन को बिल्ड करते हैं। जो हमारा डिजाइन था वो इस टाइप का था। देखिए मैं यहाँ पे ओपन भी कर देता हूं। पहले एक रो लेनी है, रो में अपने को फोन नंबर, ईमेल और सोशल लिंक्स लेना है। कैसे होगा देखिए मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे एडिट विथ Elementor, क्योंकि अपने को डिजाइन तो बनाना पड़ेगा, टेम्पलेट तो सेलेक्ट कर लिया, जब तक आप डिजाइन नहीं बनाएंगे तब तक दिखेगा नहीं। तो इस जो ये डिजाइन है इसमें आप पूरा पेज बिल्ड नहीं करेंगे, केवल हेडर का डिजाइन बनाएंगे, वो ऑटोमेटिक हर पेज पे क्या करेगा, इंप्लीमेंट करेगा। बहुत सिंपल है, आपको इस प्लस पे क्लिक करना है, प्लस पे क्लिक करके आपको पार्ट्स ले लेना है कि कितने पार्ट्स वाला डिजाइन लेना है। तो मैं यहाँ पे दो पार्ट्स वाला डिजाइन ले लेता हूँ और एक काम करता हूं, मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूं, जो ये पहला पार्ट है इसको छोटा कर देता हूं और दूसरे पार्ट को थोड़ा बड़ा कर देता हूं। और यहाँ पे इसके पीछे ब्लैक कलर दे देता हूं। आप इन डॉट्स पे क्लिक करेंगे, स्टाइल पे जाएंगे और स्टाइल में जाके बैकग्राउंड टाइप में यहाँ से कलर ले लेंगे। तो कलर को मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, ब्लैक कर दिया। अब यहाँ पे क्या करना है, अपने को फोन के लिए बनाना है कि पहले फोन नंबर आ जाए। तो फोन नंबर कैसे आएगा, बहुत सिंपल है। देखिए आप इस पे क्लिक करेंगे तो इसके कंपोनेंट्स यहाँ पे खुल जाएंगे। आपको एक आइकन लिस्ट नाम का कंपोनेंट लेना है। आइकन लिस्ट को ड्रैग करके इसके अंदर पास करेंगे, यहाँ पे तीन लिस्ट आइटम आ जाएंगे। आपको दो लिस्ट आइटम इसके अंदर से डिलीट कर देना है, केवल एक लिस्ट आइटम रखना है जो भी आइकन के साथ में है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो लिस्ट आइटम वन लिखा हुआ है। अपने को क्या करना है, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करके पहले आप नंबर दे दीजिए किस पे अपने को लगाना है। तो यहाँ पे प्लस नाइन वन करके यहाँ पे nine two six nine six nine eight one double two करके नंबर मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, दे दिया। और यहाँ पे जो राइट का आइकन है, यहाँ पे फोन का आइकन चाहिए, तो आप इस पे क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे फोन का आइकन क्या करना है, सर्च करना है। तो जैसे ही आप सर्च करेंगे फोन का आइकन मिल जाएगा और यहाँ से इंसर्ट कर देंगे तो फोन का आइकन भी आ गया है। तो यहाँ पे फोन नंबर और फोन का आइकन आ चुका है। केवल आपको क्या करना था, यहाँ पे नंबर पास करना था और यहाँ पे आइकन चेंज करना था। लिंक में अपने को क्या करना है, जब भी आप फोन का आइकन लगाएं तो आपको लिंक के अंदर यहाँ पे टेल का यूज करना है। टेल क्या करता है, देखिए टेल में ये होता है कि जब आप इसको मोबाइल के स्क्रीन में ओपन करेंगे, मोबाइल की डिवाइस में वेबसाइट को ओपन करेंगे, तो नंबर पे जैसे ही क्लिक करेंगे वो डायल में ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, चला जाएगा। तो तीन चीजें अपने को रखनी है, पहला नंबर पास कर दिया, दूसरा आइकन चेंज कर दिया और एच रेफरेंस में टेल के साथ में नंबर पास कर दिया। और यहां से मैंने इसको क्या कर दिया, अपडेट कर दिया। अपडेट करने के बाद आप जाएंगे और इसके कलर को चेंज करेंगे, तो यहाँ पे स्टाइल में यहाँ पे कलर है, देखिए <clears throat> आइकन का कलर, कलर मैं यहाँ पे व्हाइट ही कर रहा हूं क्योंकि अपने को व्हाइट ही चाहिए। और स्पेस अगर बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, और थोड़ा बड़ा करना है मतलब साइज, सॉरी साइज अगर बड़ी छोटी करनी है तो वो बड़ी छोटी कर सकते हैं। ये जो फोन का आइकन है अगर इसको छोटा बड़ा करना है तो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अलाइनमेंट आप सेट कर सकते हैं कि अलाइनमेंट कैसा चाहिए, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या करेंगे, लगा देंगे। तो अलाइनमेंट तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें क्या करना था, फॉन्ट का आइकन व्हाइट करना था, व्हाइट कर दिया। और यहाँ पे टेक्स्ट में जाके जो टेक्स्ट, जो टेक्स्ट आ रहा है उसका भी हम टेक्स्ट क्या कर देते हैं, व्हाइट कर देते हैं। व्हाइट हो गया, चलिए तो हमारा एकदम फोन का आइकन आ गया। और इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं क्योंकि छोटा करना पड़ेगा, क्योंकि अभी मैं ईमेल का आइकन भी लेके आऊंगा। यहाँ पे ये फोन का आइकन मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, लगा दिया। फोन का आइकन विथ फोन नंबर मैंने यहाँ पे लगा दिया और यहां से मैं इसको पब्लिश करता हूं, अपडेट कर देता हूं। अपडेट करने के बाद मैं वेबसाइट पे जाकर रिफ्रेश करूंगा तो आपके सामने फोन नंबर आ जाएगा और आ भी रहा है, चलिए ठीक भी आ रहा है। इस पे क्लिक करेंगे ना तो ये ऐसे पॉपअप ओपन होगा, मगर मोबाइल के डिवाइस में क्या होता है, जब आप क्लिक करते हैं तो ये डायल में चला जाता है। तो टेल कॉलन करके फोन नंबर देना है, जिससे बंदा अगर मोबाइल के डिवाइस में फोन नंबर पे क्लिक करे तो वो डायलर में आपका नंबर क्या हो जाए, चला जाए, जो भी नंबर आपने दिया होगा। तो ये हो गया हमारा पहला पार्ट जहां पे हमने फोन नंबर बनाया। आपको कुछ नहीं करना है, ये जो कॉलम है राइट क्लिक करके डुप्लीकेट कर दीजिए कॉलम को। तो जैसे ही आप राइट क्लिक करके डुप्लीकेट करेंगे तो एक और कॉलम इसी टाइप का क्या होगा आपके सामने बना हुआ जाएगा, जिसमें फोन नंबर लिखा हुआ आएगा। तो हमें बनाना ही सेम टाइप का था, बस हमें क्या करना है, यहाँ पे ईमेल ले लेनी है। तो मैं इस पे एडिट करता हूँ, एडिट करके यहाँ पे जो फोन नंबर दिया है यहाँ पे फोन नंबर को चेंज करके ईमेल आईडी कर देता हूँ। और ईमेल आईडी में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ info at the rate WsCube Tech dot com. यहाँ पे मैंने ये लिख दिया, जिससे ये ईमेल आईडी आपके सामने दिख जाए। और फोन का आइकन तो चाहिए नहीं, यहाँ पे तो ईमेल का आइकन चाहिए। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करना है और क्लिक करके यहाँ से एनवलप का आइकन सर्च करना है। और ये एनवलप का आइकन है, इसको आप यहाँ से इंसर्ट कर दीजिए। ये एनवलप का आइकन आपके सामने दिख गया। मैं थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ फोन नंबर को, तो यहाँ पे ईमेल के साथ में आपका एनवलप का आइकन भी आ गया। तो आइकन लिस्ट क्या था, आइकन के लिस्ट को डिस्प्ले करने का काम कर रहा था, मतलब लिस्ट टाइप का डेटा, मगर मैंने एक ही लिस्ट ली, बाकी हटा दी। तो एक लिस्ट एक आपको आइटम की तरह दिख रही है, उसी को क्लोन कर दिया तो आपके साथ में क्या होगा, ईमेल भी आ गया, फोन नंबर भी आया और ईमेल भी आपके सामने क्या हो रहा है, रिप्रेजेंट हो रहा है।
अब आपको जब आप ईमेल लगाते हैं, मैं आपको क्लियर कर रहा हूं, जब हम फोन नंबर लगाते हैं तो टेल का यूज करते हैं और ईमेल लगाते हैं तो मेल टू। मेल टू क्यों यूज करते हैं? जिस जिससे क्या होगा, जो भी बंदा अगर ईमेल पे क्लिक करेगा, डिफॉल्ट इसका जो भी ईमेल का सॉफ्टवेयर है, आउटलुक या कोई भी होता है, वो उसके अंदर ईमेल को क्या कर देगा, ओपन कर देगा। तो मेल टू में आपको ये ईमेल क्या कर देनी है, पास कर देनी है। ये ईमेल यहाँ पे आ चुकी है और यहाँ से अपडेट कर देना है। अपडेट करते ही वेबसाइट पे जाके देखेंगे तो आपके सामने फोन नंबर और ईमेल दोनों बने हुए आ जाएंगे और बहुत अच्छे भी दिख रहे हैं, एकदम वेल फॉर्मेट डिजाइन में हम डिजाइन को क्या कर रहे हैं, बना रहे हैं। तो हेडर फुटर बिल्डर को हम अच्छे तरीके से बनाएंगे जिससे आप अपने लेवल पे इसको क्या कर पाए, यूज कर पाए। और यहां पे जाके जो ये बचा हुआ पार्ट है, यहाँ पे सोशल आइकन्स ले लेते हैं, इस पे प्लस पे क्लिक करेंगे और यहां पे जाके सोशल आइकन्स को क्या करेंगे, यहां से ड्रैग करके पास कर देंगे। एक्चुअल में एक चीज मैं आपको बता देता हूं, ये जो पार्ट मैं बता रहा हूं Elementor header footer बिल्डर, इसके लिए आपको थोड़ा Elementor की नॉलेज होनी चाहिए। अगर Elementor की नॉलेज नहीं होती है देन आपके लिए परेशानी हो जाएगी, क्योंकि आपको कॉलम डिवाइड करना नहीं आएगा, आपको ड्रैग करके पास करना नहीं आएगा कंपोनेंट्स। तो ये चीज पहले से आनी चाहिए। तो आप Elementor का जो भी मैंने वीडियो सीरीज बना रखी है उसको आप फॉलो करिएगा, क्योंकि ये चीज तब आसान लगेगी जो आपको Elementor आता हो। नहीं तो आपको समझ में आ रहा है, आप बना सकते हैं, मगर थोड़ी दिक्कत होने लग जाएगी बनाने के अंदर। तो ये क्लियर है कि मैंने यहाँ पे फोन नंबर ले लिया, यहाँ पे ईमेल ले लिया और यहाँ पे आ गया सोशल लिंक्स। अब देखिए सोशल लिंक्स में यहाँ पे फेसबुक, ट्विटर और यहाँ पे आपका यूट्यूब का आइकन आ गए हैं। आप इनमें कोई भी लिंक आप यहाँ पे पास कर सकते हैं, वो लिंकिंग आप कर सकते हैं, मगर मुझे इसको थोड़ा डिजाइन करना है। मैं चाहता हूँ ये जो आइकन्स आए ये राइट साइड में चले जाएं, ये राइट साइड में चले गए अपने, ठीक है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आइकन राइट साइड में चले गए। और लिंकिंग में आप, आप लिंक प्रोवाइड कर दीजिएगा, जो भी आइकन आ रहे हैं इसके पीछे अगर कोई लिंक देना है, जैसे फेसबुक में लिंक देना है यहाँ पे आप दे सकते हैं, ट्विटर के अंदर लिंक देना है यहाँ पे आप दे सकते हैं, यूट्यूब पे लिंक देना है वो यहाँ पे आप पास कर सकते हैं। अब देखिए <clears throat> कॉलम ऑटो है, अगर आपको दो चाहिए तो दो हो जाएंगे, अगर आपको तीन चाहिए तो तीन हो जाएंगे। तो ऑटो रखिए, अगर दस भी आते हैं तो दस भी एडजस्ट हो जाएंगे। राउंडेड की जगह स्क्वायर भी कर सकते हैं, स्क्वायर की जगह सर्कल भी कर सकते हैं। तो आप जो भी करना चाहते हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। नया आइटम ऐड करना है, नया आइटम भी ऐड कर सकते हैं, जैसे WordPress का आइकन यहाँ पे आ गया। तो आप अपने अकॉर्डिंग चीजों को इंप्लीमेंट कर सकते हैं जो भी आपको चाहिए। मगर हमें क्या चाहिए मैं आपको बता देता हूं। मुझे ना ये जो बैकग्राउंड आ रहा है ये बैकग्राउंड नहीं चाहिए। मैं चाहता हूं कि केवल फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब और जो WordPress का आइकन है उसका केवल यहाँ पे क्या हो, आपको लिंक दिखे, इसके जो चारों तरफ से बैकग्राउंड आ रहा है वो हट जाए। तो उसको कैसे हटाएंगे, देखिए हटाने के लिए इसमें ऑप्शन है, आप स्टाइल में जाएंगे, स्टाइल में सबसे पहले आता है साइज। तो साइज आप छोटी बड़ी कर सकते हैं, जैसे आपको छोटी बड़ी साइज चाहिए तो मैंने छोटा कर दिया थोड़ा साइज। पैडिंग को कम और ज्यादा कर सकते हैं, तो पैडिंग आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं, तो पैडिंग भी छोटा बड़ा कर दिया मैंने। स्पेसिंग कम और ज्यादा कर सकते हैं, ये भी कर दिया। चलिए रो गैप मैंने यहां से हटा ही दिया।
रो गैप चाहिए नहीं, रो गैप हटा हुआ है। अब आते हैं, देखिए यहाँ पे है आइकन होवर, तो आइकन के ऊपर होवर देना है तो वो भी दे सकते हैं। मगर आइकन में यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, ऑफिशियल कलर की जगह यहाँ पे कस्टम का यूज करना है। देखिए कलर में जाके कस्टम का यूज करना है। प्राइमरी कलर जो है इसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। देखिए पीछे का कलर चेंज हो रहा है। आपको प्राइमरी कलर को चेंज नहीं करना, आपको यहाँ से क्या कर देना है, ट्रांसपेरेंट कर देना है बस। जैसे ही आप इसके कलर को ट्रांसपेरेंट करेंगे, यहाँ से वो अपने सामने पीछे का बैकग्राउंड क्या कर देगा, हटा देगा। साइज को थोड़ा बढ़ा देते हैं, देखिए साइज थोड़ा सा क्या होगा, बढ़ा हुआ दिखेगा। और इसकी गैपिंग को थोड़ा कम कर देते हैं, गैप कम चाहिए अपने को। तो आइकन्स एकदम वेल फॉर्मेट में, एक डिजाइन के फॉर्मेट में अपने सामने क्या होने चाहिए, नजर आने चाहिए। वो चीज मैंने यहाँ पे क्या कर दी, इंप्लीमेंट कर दी। और यहां से मैं क्या कर देता हूं, अपडेट कर देता हूं। अपडेट करके यहाँ पे जाके रिफ्रेश करूंगा तो ये ऑटोमेटिक सोशल आइकन्स यहाँ पे आपके सामने दिखेंगे, और वो भी राइट साइड में। तो हेडर का फर्स्ट रो हमारा क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं अपने को सेकंड पार्ट बनाना है। सेकंड पार्ट कौन सा है, देखिए मैं आपको बताता हूं, जिसमें लोगो, मेन्यू और एक बटन लेना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये मैं एक बार हटा देता हूं क्योंकि मुझे पूरी रो लेनी नहीं थी। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं और क्लिक करके यहाँ पे दो पार्ट कर देता हूं, या तीन पार्ट वाला रेशियो ले लेता हूं। ऊपर से मैं इसको हटा देता हूं यहाँ पे। चलिए ये तीन पार्ट वाला रेशियो लिया, यहाँ पे लोगो लगा दूंगा, यहाँ पे मेन्यू और यहाँ पे इंक्वायर नाउ का एक बटन यहाँ पे क्या कर दूंगा, सेट कर दूंगा। और इसके पीछे भी एक बैकग्राउंड सेट कर रहा हूं। स्टाइल में जाके मैंने यहाँ पे क्या किया, कलर दे दिया। कलर देके इसके बैकग्राउंड को थोड़ा सा अच्छा और गुड लुकिंग यहाँ पे क्या करूंगा, इंप्लीमेंट कर दूंगा। ब्लैक या थोड़ा सा लाइट ब्लैक टाइप का मैं कलर यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ले रहा हूँ, ले लिया मैंने यहाँ पे। अब सबसे पहले यहाँ पे लगाना है लोगो, तो आप इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करके यहाँ से आप लोगो सेलेक्ट कर सकते हैं। लोगो डिफॉल्ट में ये क्या करता है, Elementor header footer बिल्डर जब आप यूज करते हैं तो उसका कंपोनेंट यहाँ पे पास कर देता है। हेडर फुटर बिल्डर, देखिए एच एफ बी का मतलब हेडर फुटर बिल्डर का ही शॉर्ट फॉर्म है। यहां से ड्रैग करिए और यहां पे पास कर दीजिए। क्लिक इस पे एडिट पे क्लिक करेंगे और क्लिक करके कस्टम इमेज में जाएंगे और यहाँ पे कस्टम इमेज में जाके इसको यस करेंगे। जैसे ही यस करेंगे और यहाँ पे आप ऐड करेंगे तो आप लोगो यहाँ से क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने ये लोगो ले, ले लिया। चलिए तो लोगो मैंने ले लिया है, लोगो अच्छा भी लग रहा है, एकदम वेल फॉर्मेट वे में डिजाइन भी नजर आ रहा है। बस कॉलम को डिवाइडेशन आपका परफेक्ट होना चाहिए। अगर कॉलम का डिवाइडेशन परफेक्ट नहीं होगा तो चीजें क्या होंगी, दिक्कत करने लग जाएंगी। लोगो आगे, अब इसमें कोई डिजाइन तो करना ही नहीं है क्योंकि एकदम वेल फॉर्मेट में एकदम सेट आपको लोगो दिख रहा है। यहाँ पे साइज को कम और ज्यादा कर सकते हैं, अलाइनमेंट को लेफ्ट राइट कर सकते हैं, कैप्शन अगर देना है तो कैप्शन भी दे सकते हैं, लिंक प्रोवाइड करना है तो लिंक भी दे सकते हैं। अगर आपको कोई कस्टम यूआरएल देना है, जैसे कस्टम यूआरएल का मतलब है कि मुझे अपनी वेबसाइट का ही यूआरएल देना है, क्योंकि लोगो पे मोस्टली क्या होता है, वेबसाइट का ही यूआरएल लगा हुआ रहता है, तो आप यूआरएल भी दे सकते हैं और यहाँ से अपडेट कर देते हैं। तो बहुत सिंपल था, मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। पहले पार्ट में मैंने यहाँ पे लोगो ले लिया। अब दूसरे पार्ट में हमें बनाना है मेन्यू। तो मेन्यू बनाने के लिए अब आपके जो वेबसाइट है उसके अंदर कुछ पेजेस और मेन्यू बने होने चाहिए। तो एक बार मैं चलता हूं यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे जाके मैं डैशबोर्ड को ओपन कर देता हूं। एक बार डैशबोर्ड ओपन करने के बाद मैंने पेजेस देख लेता हूं। मैं कुछ पेजेस बना चुका हूं, मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे अबाउट, कोर्स और होम, और यहाँ पे अपीयरेंस में जाके मेन्यूज को देख लेता हूँ। मेन्यूज भी मैंने एक क्या क्या बनाया हुआ है, यहाँ पे देख लेते हैं। प्राइमरी मेन्यू है, इसका नाम क्या है अपना, हेडर मेन्यू। और यहाँ पे तीन पेजेस को मैंने यहाँ पे क्या कर रखा है, अटैच कर रखा है। आप और पेज बना के भी क्या कर सकते हैं, अटैच कर सकते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि अटैच नहीं होगा।
तो मेन्यू एक बना होना चाहिए, तभी आप मेन्यू को वहां पे क्या कर पाएंगे, सेलेक्ट कर पाएंगे। ऐसा नहीं हुआ कि आपने मेन्यू बनाया नहीं और वहां पे मेन्यू आप सेलेक्ट कर रहे हैं, वो थोड़ा सा प्रॉब्लम करने लग जाएगा। आपको जाना है यहीं पे Elementor header footer बिल्डर में, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जाके सर्च करना है नेव। तो नेविगेशन मेन्यू को यहाँ पे ड्रैग कर देना है। जैसे ही ड्रैग करेंगे यहाँ पे होम अबाउट कोर्स आ जाएगा, और भी होते तो और भी आ जाता, और इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ। चलिए चलिए इस वाले पार्ट को छोटा कर देता हूँ। अब इसको थोड़ा सा डिजाइन करता हूँ क्योंकि मुझे इसको थोड़ा ऊपर नीचे करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे जाके लेआउट में जाता हूँ। <clears throat> लेआउट में जाके आप हॉरिजॉन्टल वर्टिकल आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, क्या चाहिए, तो हमें हॉरिजॉन्टली मेन्यू चाहिए। और इसके सब मेन्यू का भी अगर कोई सब मेन्यू होता तो उस पर भी आप काम कर पाएंगे। सब मेन्यू मेरे पास तो नहीं है, लेआउट में हॉरिजॉन्टली रखते हैं, अलाइनमेंट सब सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आते हैं स्टाइल में। देखिए <clears throat> स्टाइल में हॉरिजॉन्टल पैडिंग ठीक है थोड़ी बढ़ा दी, वर्टिकल पैडिंग भी थोड़ी बढ़ानी है क्योंकि थोड़ा सा ये अपने को क्या करना है, इस फॉर्मेट में चाहिए। वर्टिकल पैडिंग भी मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, बढ़ा दिया। अब मैं एक काम करता हूँ, जो ये मैंने बनाया इसको मैं ऊपर से पूरा मार्जिन दे देता हूँ, जो ये मेन्यू बना हुआ है, क्योंकि मैं एक एक को पैडिंग दूंगा, इससे अच्छा मैं एडवांस में जाके ऊपर से मार्जिन ही दे देता हूँ। यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके टॉप से मैंने क्या किया, 20 पिक्सल क्या किया, मार्जिन दे दिया। 20 पिक्सल थोड़ा ज्यादा हो गया, थोड़ा सा कम कर लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जाके थोड़ा कम कर लेते हैं। चलिए तो अभी ये थोड़ा सा क्या हो रहा है, अलाइनमेंट में दिख रहा है। कलर आप चेंज कर सकते हैं, आपको जो भी कलर देना है वो कलर आप पास कर सकते हैं। इसके अंदर कलर दिया हुआ है कि टेक्स्ट का कलर क्या रखना है, आपको टेक्स्ट का कलर व्हाइट करना है तो व्हाइट कर सकते हैं। बैकग्राउंड कलर देना है तो बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं। तो बैकग्राउंड कलर तो हम क्या करते हैं, चलिए ट्रांसपेरेंट ही रखते हैं, बैकग्राउंड कलर नहीं देना है। ड्रॉप डाउन में कलर कोई पास करना है तो ड्रॉप डाउन में कलर पास कर सकते हैं। तो ये एक कंपोनेंट है जो हेडर फुटर बिल्डर अपने को क्या कर रहा है, प्रोवाइड कर रहा है, जो हमने जब प्लगइन एक्टिवेट किया तब ये आया है। तो ये बन चुका है मेरा मेन्यू, होम अबाउट और कोर्स आ चुका है। और यहां से मैं इसको क्या कर देता हूं, अपडेट कर देता हूं। अपडेट करने के बाद वेबसाइट पे जाके एक बार रिफ्रेश करता हूं कि किस टाइप का लुक आ रहा है। देखिए सही आ रहा है, यहाँ पे लोगो आ गया, यहाँ पे तीन मेन्यू आ गए। और राइट साइड में अपने को क्या चाहिए, एक बटन चाहिए। तो बटन को कैसे लेके आएंगे, तो बटन को लाने के लिए क्या तरीका है वो मैं आपके सामने अभी क्या करता हूँ, क्लियर करता हूँ। देखिए बटन को लाने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पे बटन के कंपोनेंट को सर्च करेंगे यहाँ से। तो जैसे ही बटन के कंपोनेंट को सर्च करेंगे, ये देखिए आ, ये बटन यहाँ से ड्रैग कर देते हैं और यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे बटन में आपको जो भी लिखना है, जैसे मैंने यहाँ पे इंक्वायर नाउ लिख दिया, यहाँ पे इंक्वायर नाउ, तो इंक्वायर नाउ आपके सामने क्या होगा, लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पे सेंटर कर देते हैं और थोड़ा सा अगर ऊपर से गैप देना है तो गैप दे दीजिए। यहाँ पे स्टाइल में जाके या एडवांस में जाके इस पर क्लिक करता हूँ और मार्जिन टॉप से क्या कर देता हूँ, ट्वेंटी पिक्सल अप्लाई कर देता हूँ। ट्वेंटी पिक्सल थोड़ा कम है, थोड़ा ज्यादा दे देता हूँ यहाँ पे, जिससे ये थोड़ा सा ऊपर की साइड से क्या होगा, नीचे आएगा। कलर कॉम्बिनेशन सारी चीज आप चेंज कर सकते हैं। अगर आपको स्टाइल में जाके सारा काम कर सकते हैं, आपको जो भी कलर देना है आप कलर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मुझे येलो कलर सही नहीं लग रहा है या ग्रीन कलर जो आ रहा है वो सही नहीं लग रहा है, मैं अपने अकॉर्डिंग कलर को क्या कर रहा हूँ, पास कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए तो मैंने यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कलर को क्या कर लिया, ले लिया। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी कलर देना चाहते हैं कलर दे सकते हैं। टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहते हैं तो टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या रखना चाहते हैं। रेडियस देना चाहते हो रेडियस दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे टेन पिक्सल का रेडियस दिया तो चारों तरफ से टेन पिक्सल का रेडियस हो गया और यहां से मैं अपडेट कर देता हूं।
अपडेट करने के बाद आप वेबसाइट पे जाके रिफ्रेश करेंगे तो आपके सामने बटन भी लगा हुआ आ जाएगा। तो हमने टॉप सेक्शन बनाया, हमने मेन्यू बार बनाया, दोनों चीज हमने बना दी है और हमारा हेडर क्या हो गया, बनके तैयार हो गया। अब ऐसे ही लॉजिक से आप फुटर भी बना सकते हैं और ये जो हेडर है ये हर पेज पे आएगा। देखिए अबाउट अस पे भी आएगा, आप कोर्स पे क्लिक करेंगे तो कोर्स पे भी आएगा, आप वेबसाइट के होम पेज पे जाएंगे तो होम पेज पे भी आएगा। तो ये हर पेज पे हेडर आपका क्या हो गया, डिजाइन हो चुका है। जैसा आपको चाहिए वैसा आप डेवलप कर सकते हैं, बस ऑप्शन आपको ये चाहिए था कि आप अपने अकॉर्डिंग डिजाइन कर सके। यहाँ पे Elementor का रोल है और Elementor के add on plugin Elementor header footer builder का रोल है। तो ऐसे ही हम क्या करते हैं, फुटर को बनाते हैं। फुटर थोड़ा मैं फास्ट लेवल पे आपको बना के दिखाऊंगा। फुटर क्या बनाना है देखिए मैं आपको बता देता हूं। फुटर का जो डिजाइन बनाना है वो कुछ इस टाइप से बनाना है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक डिव ली, ये एक डिव है, इस डिव के तीन पार्ट करने हैं। यहाँ पे मान लीजिए मेरे आगे आ, कुछ अबाउट अस आ गया, अपने बारे में मान लीजिए छोटी सी दो लाइन लिख दी। यहाँ पे अपने क्विक लिंक्स आ गए, क्विक लिंक्स मैंने यहाँ पे लिख दिया कि क्विक लिंक्स आ गए यहाँ पे, और यहाँ पे अपना आ गया कॉन्टेक्ट अस। तो ये कुछ इस टाइप से अपने को बनाना है। और यहाँ पे अबाउट अस में दो चार लाइन लिख दी, क्विक लिंक्स में वही पेजेस आ गए जो यहाँ पे बने हैं, और कॉन्टेक्ट अस में यहाँ पे एड्रेस आ गया आपका, यहाँ पे आपका क्या हो गया, ईमेल आ गया, और यहाँ पे आपका आ गया फोन नंबर। कुछ इस टाइप से अपने को क्या करना है, डिजाइन बनाना है, वो भी फुटर का। तो कैसे बनाएंगे देखिए मैं अभी बना के दिखाता हूँ। आपको एक नया टेम्पलेट क्रिएट करना पड़ेगा। ये जो था ये हेडर के लिए था, आप इसको हटा दीजिए, ये बन के तैयार है। आप इसको फिर से अपने डैशबोर्ड में चले जाइए क्योंकि डैशबोर्ड में जाना पड़ेगा, और यहाँ पे अपीयरेंस के अंदर आप Elementor header footer बिल्डर में जाएंगे तो एक डिजाइन यहाँ पे बना हुआ है हेडर। अब मैं एक और बनाता हूँ, ऐड न्यू करके यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके ऐड न्यू करके एक और बनाता हूँ। देखिए चलिए देखिए अब हम क्या करते हैं, फुटर को डिजाइन करते हैं। फुटर को डिजाइन करने के लिए यहाँ पे एक हेडिंग दे दीजिए, फुटर, मैंने यहाँ पे फुटर नाम की हेडिंग दे दी, और यहाँ से जो टाइप ऑफ टेम्पलेट लेना है वो है फुटर लेना है और यहाँ से पब्लिश कर देना है। तो मैं यहाँ पे एडिट विथ Elementor करता हूँ और यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, एक डिजाइन करता हूँ, फिर मैं देखता हूँ कि आ रहा है कि नहीं आ रहा प्रॉपर वे में। तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे जाके यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करके तीन पार्ट ले लेते हैं क्योंकि तीन पार्ट का ही डिजाइन बनाना है, और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। और क्लिक करके इसके बैकग्राउंड में मैं ब्लैक कलर ही देता हूँ क्योंकि ब्लैक कलर ही सही लगेगा फुटर में। मैं यहाँ जाता हूँ और यहाँ पे ब्लैक कलर क्या कर देता हूँ, पास कर देता हूँ। और पहले पार्ट में क्या बनाना था, कुछ अबाउट अस लिखना था, आप इस पर क्लिक करिए, क्लिक करके पहले हेडिंग ले लीजिए। हेडिंग में आप इतनी बड़ी हेडिंग नहीं लेंगे, आप यहाँ पे एच फोर ले लीजिए और यहाँ पे अबाउट अस लिख दीजिए। और फिर आप क्या करिए, इसके नीचे एक पैराग्राफ ले लीजिए। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करके टेक्स्ट एडिटर को यहीं पे ड्रैग करके पास करता हूँ, कुछ पैराग्राफ आ जाएगा। कलर कॉम्बिनेशन आपको चेंज करना है तो कलर कॉम्बिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर देना है वो दे सकते हैं, और भी जो कंटेंट लिखना है वो लिख सकते हैं। और एक बटन ले लेते हैं, बटन लेने के लिए यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे जाके बटन के कंपोनेंट्स को ड्रैग करके इसके नीचे पास कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देते हैं रीड मोर।
तो ये हमारा क्या हुआ, ये वाला पार्ट बन गया, जो लेफ्ट वाला पार्ट था वो लेफ्ट वाला पार्ट बन के तैयार हो गया। और मैं यहाँ से इसको क्या कर रहा हूँ, अपडेट कर रहा हूँ। अपडेट करने के बाद आप जाके यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो आपके सामने footer का एक पार्ट बना हुआ आ जाएगा। देखिए देखिए नहीं आ रहा है, नहीं आने का क्या रीजन है वो मैं एक बार देख लेता हूँ। चलिए मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक नए टैब में इसको ओपन कर देता हूँ, ये ओपन ही है। यहाँ पे अपीयरेंस में जाके हेडर footer बिल्डर को यहाँ पे ओपन करता हूँ और ये जो मैं बना रहा हूँ इसको मैं देखता हूँ, ये footer ही बना रहा हूँ, इसको एडिट करता हूँ। एडिट करने के बाद आपको ये पता चलता है कि आपने टाइप ऑफ टेम्पलेट्स में तो footer सेलेक्ट किया मगर डिस्प्ले ऑन में आपने कुछ नहीं किया। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, एंटायर वेबसाइट को क्या करना है, सेलेक्ट करना है, जिससे वो जो footer है वो हर पेज पे अपने को क्या हो जाए, दिखने लग जाए। आप जाके आप रिफ्रेश करेंगे तो आपको footer यहाँ पे क्या होगा, दिखेगा, क्योंकि footer आना चाहिए था, footer अब आ चुका है। जो मैं पहले कह रहा था कि वो नहीं हटा है, वो इसी वजह से नहीं हटा था कि हमने डिस्प्ले ऑन में एंटायर वेबसाइट नहीं किया था। और ये थोड़ा सा डिजाइन आप करिएगा, क्योंकि डिजाइन के बेसिस पे ही डिजाइन थोड़ा सा क्या हुआ अच्छा अच्छे लेवल पे नजर आएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, कॉलम में पैडिंग दे देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे चल के मैं क्या कर रहा हूँ, कॉलम्स में पैडिंग दे देता हूँ। यहाँ पे एडिट कॉलम पे करता हूँ और यहाँ पे एडवांस में जाके थोड़ा सा पैडिंग यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, दे रहा हूँ टॉप से। तो टॉप से मैंने 20 पिक्सल पैडिंग दे दी और बॉटम से मैंने 20 पिक्सल पैडिंग दे दी। या टॉप से आप 40 पिक्सल कर दीजिए और बॉटम से भी आपका क्या कर दीजिए 40 पिक्सल, और यहाँ पे आप अपडेट कर दीजिए तो 40 पिक्सल पैडिंग के साथ में आपका डेटा यहाँ पे क्या हो जाएगा, अपडेटेड होकर आ जाएगा। तो ना आने का रीजन आपको पता ही चल गया होगा कि हमने डिस्प्ले ऑन में एंटायर वेबसाइट नहीं किया था, इसकी वजह से वो अपने को footer नहीं दिखा रहा था। अभी footer आ चुका है, देखिए आ गया। और हेडर हमने ऊपर जो बनाया था हेडर भी आपके सामने दिख रहा है। अब ऐसे ही हम क्या करेंगे, सेकंड पार्ट बनाएंगे यहाँ पे क्विक लिंक्स का। तो सेकंड पार्ट बनाने के लिए सेम है, मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके हेडिंग ले लेता हूँ एक बार ऊपर की साइड, और हेडिंग में मैं क्विक लिंक्स लिख देता हूँ यहाँ पे। चलिए क्विक लिंक्स, ये मैंने यहाँ पे हेडिंग ले ली और हेडिंग में मैंने यहाँ पे पास कर दिया जो मैंने वहां पे टैग लिया था एच फोर। और थोड़ा सा मैंने जो कॉलम्स है, कॉलम्स में मैं यहाँ पे क्या करूंगा, पैडिंग दूंगा, क्योंकि मुझे कॉलम्स में क्या करना है, पैडिंग देना है। एडवांस में जाके मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, फोर्टी पिक्सल दे रहा हूँ, इसको हटा रहा हूँ, लेफ्ट से जीरो और राइट से जीरो और लेफ्ट से जीरो और टॉप और बॉटम से फोर्टी फोर्टी पिक्सल यहाँ पे ये आ चुका है। देखिए क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि क्विक लिंक्स लिख दिया। अब हमें क्या करना है, एक मेन्यू लगाना है, तो नेव पे जाते हैं और नेव पे जाके हमें नेविगेशन मेन्यू ही ड्रैग करके यहाँ पे क्या कर देना है, पास कर देना है। अब अगर आप ये देखेंगे तो ये आपके सामने क्या करेगा, हॉरिजॉन्टल डिजाइन देता है। आप इसके लेआउट को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। आपको पता ही है, आप लेआउट में जाएंगे तो यहाँ हॉरिजॉन्टल से आप क्या कर सकते हैं, वर्टिकल कर सकते हैं, तो वर्टिकल लेआउट हो जाएगा इसका, जो लाइन बाय लाइन आपके सामने क्या होने लगेगा, आने लगेगा। और इस, आप इसके कलर को भी क्या कर पाएंगे, चेंज कर पाएंगे। जो भी कलर देना है वो कलर आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं। तो कलर मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, व्हाइट दे दिया, और मैं यहाँ से इसको क्या कर रहा हूँ, अपडेट कर रहा हूँ। अपडेट करने के बाद मैं वेबसाइट पे जाकर रिफ्रेश करूंगा तो आपको ये चीज क्या हो जाएगी, यहाँ पे दिख जाएगी और दिख भी रही है और नजर भी आ रही है आपके सामने। क्विक लिंक्स वाला पार्ट भी आपके सामने बना हुआ आ गया। अब हम यहाँ पे बनाते हैं कॉन्टेक्ट अस का पार्ट। तो एडवांस में जाते हैं और एडवांस में जाके हेडिंग पे क्लिक करते हैं। हेडिंग पे जाके क्लिक करते ही यहाँ पे हम लिख देते हैं अब कॉन्टेक्ट अस।
तो मैंने यहाँ पे कॉन्टेक्ट अस लिख दिया। ऐसे ही मैं कॉलम में क्या करूंगा, पैडिंग दे दूंगा। एडिट कॉलम में जाके एडवांस में जाके क्या करता हूँ, थोड़ा पैडिंग दे देता हूँ। इस पे क्लिक करके आप पैडिंग दीजिएगा। मैं 40 पिक्सल टॉप से और 40 पिक्सल बॉटम से पैडिंग दे देता हूँ। और जो ये हेडिंग लिया है, हेडिंग को मैं यहाँ से H4 टैग में क्या कर रहा हूँ, पास कर रहा हूँ, जिससे मुझे छोटी करनी है और एकदम बराबर क्या हो दिखे। अब अपने को यहाँ पे क्या करना है, एड्रेस लगाना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, बहुत सिंपल सा लॉजिक है, आइकन लिस्ट ही लीजिए, यहाँ पे जाइए और आइकन लिस्ट को लीजिए। आइकन लिस्ट को लेके आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, पास कर दीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे पास कर दिया, ये ऐसे आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, मैप का आइकन लगाना है। तो आप यहाँ पे मैप सर्च करिए, ये मैप आएगा, मैप को आप यहाँ से इंसर्ट कर दीजिए। और यहाँ पे एड्रेस देना है तो एड्रेस आप पास कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे WsCube Tech की वेबसाइट से ही एड्रेस को क्या कर रहा हूँ, कॉपी करके वहां पे पास कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ से जाके मैं एड्रेस को क्या कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ। जो ये एड्रेस है इसको कॉपी किया और कॉपी करके मैंने इसके अंदर यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया। तो एड्रेस आपके सामने क्या हो जाएगा, दिख जाएगा। सेम लॉजिक है, फोन नंबर लगाना है, यहाँ पे फोन ले लीजिए एक बार और यहाँ पे फोन नंबर को क्या कर दीजिए, चेंज कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे गया, यहाँ तो मैप का ही लोकेशन का ही लेना था, इस पे हम क्लिक करते हैं। मैंने क्या कर दिया, इस एड्रेस वाले को ही चेंज कर दिया। यहाँ पे एड्रेस या मैप के लोकेशन का क्या कर देते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं। मैप लोकेशन मैंने यहाँ से ले लिया। जो आइकन टू है वहां पे हम क्या कर देते हैं, फोन नंबर पास कर देते हैं। पहले nine two six nine six nine eight one double two करके मैंने यहाँ पे फोन नंबर दिया और यहाँ पे फोन का आइकन क्या करूंगा, सेलेक्ट कर लूंगा। इस पे क्लिक करूंगा, इस पे क्लिक करके फोन के आइकन को यहाँ पे क्या कर दूंगा, सेलेक्ट कर दूंगा। तो फोन का आइकन आपके सामने क्या हो जाएगा, दिख जाएगा और इसको यहाँ से इंसर्ट कर दूंगा। ऐसी तीसरा है, तीसरे में हम क्या करेंगे, एनवलप वाला आइकन ले लेंगे और ईमेल आईडी लिख देंगे यहाँ पे info at the rate W S cube tech dot com. मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी क्या कर दी, लिख दी, जिससे आपको ईमेल आईडी क्या हो वहां पे दिख जाए, info at the rate W S cube tech dot com करके मैंने यहाँ पे पास कर दिया। और यहाँ पे जाके मैं ईमेल के आइकन को क्या कर लेता हूँ, ले लेता हूँ। एनवलप करके आइकन है, इसको आप यहाँ से क्या कर दीजिए, इंसर्ट कर दीजिए। ये आइकन आ चुका है और आप यहाँ से इसको क्या कर देंगे, अपडेट कर देंगे। मैं देखिए कलर कॉम्बिनेशन पे नहीं जा रहा हूं, कलर कॉम्बिनेशन आप खुद चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो कॉलम में गैप देना, थोड़ा सा गैप मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं, दे देता हूं, जिससे ये थोड़ा बराबर फॉर्मेट में क्या होगा, अपने को नजर आएगा। और मैं यहाँ से इसको अपडेट कर देता हूं। अपडेट करने के बाद आप वेबसाइट पे जाके रिफ्रेश करेंगे तो आपके सामने एड्रेस वाला पार्ट भी क्या होगा, बना हुआ आ जाएगा। एड्रेस आ रहा है, फोन नंबर आ रहा है, आपका ईमेल आपके सामने दिख रहा होगा। कलर कॉम्बिनेशन आप चेंज कर सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग हेडर फुटर को क्या कर सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं। अभी के पार्ट में जो मेन लॉजिक ये था कि आप हेडर फुटर को अलग से कैसे सोचेंगे, तो उसके लिए हमने Elementor header footer बिल्डर को यूज किया। उसके थ्रू मैंने हेडर फुटर को क्या किया, डिजाइन किया और डिजाइन करके एंटायर वेबसाइट पे अप्लाई कर दिया। और सेम है, अगर मैं अबाउट अस ओपन करूंगा तो अबाउट अस पे भी सेम फुटर आपको नजर आएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग हेडर फुटर का डिजाइन क्या कर सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं। अपने लॉजिक के अकॉर्डिंग ये डिजाइन क्या कर सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं। तो अभी के पार्ट में इतना ही था कि आप अपने अकॉर्डिंग हेडर फुटर का डिजाइन कैसे बिल्ड करते हैं, क्या लॉजिक लगाते हैं। इस पूरे प्रोसेस को मैंने आपके सामने क्या किया, क्लियर कराया, जिससे आप अच्छे लेवल पे हेडर फुटर का डिजाइन बिल्ड कर पाए। Thank you so much guys.